बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। Asifa Kouser's Cooking में मैं आप सबका खैर मकदम करती हूँ। आज की मेरी recipe है Amle Ka Achar. आज मैं बताऊंगी कि किस तरह आप आसानी से Amle Ka Achar घर पर बना सकते हैं। आंवला एक सुपर फूड है जिसमें विटामिन सी की मिकदार बहुत ज़्यादा होती है और ये हमारे बालों के लिए और स्किन के लिए बहुत ही मुफीद होता है। और जो लोग डायबिटीज़ से परेशान हैं उनके लिए भी आंवला बहुत ही मुफीद होता है। अचार हिंदुस्तानी खाने की जान होती है। खाना चाहे सादा हो लेकिन अगर उसके साथ में अचार हो तो उसका मज़ा ही दुगना हो जाता है। तो चलिए फिर देखते हैं इसको बनाते कैसे हैं। इसके लिए मैंने 250 gram amla लिया है। आंवलों को धोकर मैंने एक कपड़े से अच्छी तरह से पोंछ कर इनको सुखा लिया है। याद रहे कि इसमें पानी बिल्कुल नहीं होना चाहिए। अब मैं बताऊंगी कि इसको किस तरह से काटते हैं। इस पर ये जो निशान होते हैं हमें उस पर इस तरह से कट लगाना है। इस तरह से अगर हम कट लगाते जाएंगे तो ये आसानी से टुकड़ों में निकलते जाएंगे। तो देखिए मैं इसको कट्स लगा रही हूँ। अभी आपको दिखेगा कि ये किस तरह आसानी से निकल गया है। देखिए ये इस तरह से निकल जाएगा आसानी से। मैं आपको फिर से और एक टुकड़ा काट कर बताती हूँ तो इससे आपको आइडिया मिल जाएगा। इसी तरह से हम सारे आंवलों को काट कर एक प्लेट में रख लेंगे। अब इन कटे हुए टुकड़ों को मैं एक छन्नी में ट्रांसफ़र कर लूँगी। छन्नी में मैंने इसको डाल लिया है। अब मैं इसमें डालूँगी वन टेबलस्पून हल्दी पाउडर। अब मैं इसमें डाल रही हूँ एक टेबलस्पून नमक। नमक डालने के बाद हम इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। छन्नी में डालने का इसका फ़ायदा ये होता है, जो आंवलों से पानी निकलेगा वो छन्नी से आसानी से बाहर निकल जाएगा। अब मैं इसको चार से पाँच घंटे के लिए धूप में रख दूंगी। धूप में रखने के बाद इसका सारा पानी निकल गया है और ये अच्छी तरह से सूख गए हैं। जब हम अचार बनाते हैं तो इसमें पानी थोड़ा भी नहीं रहना चाहिए। देखिए ये पानी निकल गया है। एक टेबलस्पून मेथी दाना ले रही हूँ। अब इसको हम पैन में थोड़ा सा रोस्ट कर लेंगे। उसी तरह एक टेबलस्पून मैं राई दाना ली हूँ, इसको भी हम इसमें रोस्ट कर लेंगे। जब इसमें हल्की सी खुशबू आने लगी तो समझ लीजिए ये रोस्ट हो गए हैं। इसको अब मैं मिक्सी जार में निकाल रही हूँ। उसके बाद मैं इसका पाउडर बना लूँगी। तो इस तरह से मैंने इसका पाउडर बना लिया है। अब इसको एक बाउल में मैं निकाल कर साइड में रख लूँगी।
एक टेबलस्पून मैं सौंफ ले रही हूँ। सौंफ को एक पैन में डालकर कुछ देर के लिए हम रोस्ट कर लेंगे। उसी तरह एक टेबलस्पून मैं कलौंजी ले रही हूँ। इसको भी पैन में डालकर हम कुछ सेकंड के लिए इसको रोस्ट कर लेंगे। जब ये अच्छी तरह से रोस्ट हो जाएंगे तो इसको मैं एक मिक्सी जार में निकाल कर इसका एक दरदरा सा पाउडर बना लूँगी। इसको ज़्यादा नहीं पीसना है, ये दरदरा ही होना चाहिए। अब इसको भी मैं निकाल कर एक बाउल में रख लूँगी। चलिए अब इसके आगे का प्रोसेस देख लेते हैं। जो आंवले के टुकड़ों को हमने धूप में सुखा लिया था उसको अब मैं एक बाउल में निकाल रही हूँ। बाउल में निकालने के बाद मैं इसमें वन एंड हाफ टेबलस्पून लाल मिर्च पाउडर डाल रही हूँ। एक टेबलस्पून मैंने इसमें डाल दिया है। अब फिर से हाफ टेबलस्पून मैं इसमें डाल रही हूँ। हाफ टेबलस्पून मैं इसमें कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर का इस्तेमाल कर रही हूँ, इससे रंग अच्छा आएगा। हाफ टेबलस्पून मैं नमक डाल रही हूँ क्योंकि नमक हमने पहले भी डाला था। इसके बाद जो हमने मेथी और राई का पाउडर पीस कर रखा था उसको मैंने डाल दिया है और उसी तरह कलौंजी और सौंफ का भी पाउडर मैंने इसमें मिला दिया है। अब हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि ये जो सारे पाउडर्स इस पर अच्छी तरह से लग जाएं। आंवला हाजमे के लिए भी बहुत ही अच्छा होता है और ये हमारी इम्यूनिटी सिस्टम को भी मजबूत करता है। तो कोशिश करिए कि आंवले को अपने डाइट में ज़रूर शामिल करें। हाफ बाउल मैं सरसों का तेल ले रही हूँ, आप चाहे रिफाइंड ऑयल भी ले सकते हैं। अब इस तेल को हम स्मोकिंग पॉइंट आने तक यानी धुआं आने तक अच्छे से गर्म कर लेंगे। उसके बाद इस तेल को हम अच्छे से रूम टेम्परेचर पर ठंडा कर लेंगे। तेल अब ठंडा हो गया है। अब इस आंवला के मिक्सचर में मैं इस तेल को डाल रही हूँ। मैं यहाँ कम क्वांटिटी में बना रही हूँ, इसलिए मैंने तेल का इस्तेमाल कम किया है। अगर आप ज़्यादा क्वांटिटी में इसको बना रहे हैं और कई महीनों तक इसको रखना चाहते हैं तो ध्यान रखिए कि तेल की मिकदार इसमें बहुत ज़्यादा होनी चाहिए। जितना हमारा आंवले का मिक्सचर है उसके ऊपर तेल होना चाहिए। तेल डालने के बाद इसको मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है। तो लीजिए बनकर तैयार है हमारा Amle Ka Achar. अब इस अचार को हम दो से तीन दिन के लिए धूप में रखेंगे तो तब इसका मज़ा दुगना हो जाएगा और ये खाने के लिए तैयार हो जाएगा। आप भी इसको ज़रूर ट्राई करिए और अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को like और शेयर करना ना भूलिएगा। मैं बहुत जल्द एक आसान और नई recipe के साथ फिर से हाजिर होती हूँ। तब तक के लिए थैंक यू फॉर वॉचिंग।